देखिए आज हमाँ है नर्शरी में आपको दिखाएंगे कि बरसात के सीजन में आप कैसे गमलों की भराई करें और कौन-कौन से पोधों का चुनाओ करें जिससे आप अपने घर की सुन्दरता बढ़ा सकते हैं देखिए इस तरब भी रखे हुए हमारे बहुत सारे बहुत ह पौधे लगा रही है जुरंथा गोडियाना देखिए कैसे इन्होंने पहले प्लास्टिक के थैली में मिट्टी और गोवर की खाद का मिक्चर भरा हुआ है उसका देखिए लोग यह लगा रही है पूरे पौधी कि इसके तुकड़े लग जाते हैं कि इसके तुकड़े लगा रहे हैं कि देखिए इन्होंने सब पूरा यह हाथ से फिल किया हुआ है कि एक सामने उपर वाले में लगा कि दिखा दी जिए जालिए थेंक यू अक्सम नमस्कार किसान भाई हो देखिए यह आप जब मकान बनवाते हैं मकान बनवाने के बाद लोग अब गमला रखना भी जो है बड़ा पसंद करते हैं और गमला रखने के लिए आपको कौन कौन से पौदों की पहचान होना चाहिए और किस मोसम के रखा जाये तो ज्यादा पहतर होता है इस समय हम वे जो भाय मान जो पौदे होते हैं कि मौशन चल रहा है यह सब्दें देख्याने में पुरा है इस प्रकार के जो पाउधे हैं यह बिलकुल सोभाय मान होते हैं गैलरी ओं लगाने पर उच्छा मकान की गैलरी हो या परामता हो जो भी हो आपके पास है इसको इसको इस घंसर रखे एक लाइन सिक्वर से तो देखने प्रा सुन्दर लगता है इससे मकान की सोभा और बहतर ह हो जाती है कि एक पौधा जो हुआ सामने आप देख पा रहे हैं हां डाकसब क्या नाम है इसका इस पौधे का नाम है सिंगोनियम और अच्छा पौधा देख लागता क्यों इसकी पत्ति देखे बिलकुल चौड़ी और चित्तिजार रूप में आ जाती है कि यह पौधा प क्यient इस पडीध हम लोग काते हैं नाग बंद। कि इस का गांव में कसर भी होता है कि इस पाउध कहा लगा देजिए लोग का ते हैं नाग लेँन आते हैं विए भी आपका वायमान पौधा है जो आपका है पूल वाला पौधा ये कौन सो पौधा है ये हमारा जो ट्राफा पौधा आए अच्छा इसके साइड में ये रखा गया ये कौन सो पौधा है ये अमारा बिल्कुल आप देख रहे हैं ये इसे हम बोलते हैं अगयव पौधा ठीक है अगयव है ये और आप इसकी पत्तियां जैसे ये हैं ये ऐसे बारा महिने बनी रहेंगी आपके अइसे सेम हरा भरा बना रहता है पुरा गमला आपका पूरा हरा